हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे क्लास सेकंड RBSE के सब्जेक्ट Hindi का Chapter4 मेघा पानी दे तथा इसके साथ ही देखेंगे इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन एंड आंसर्स। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं वीडियो को। काले मेघा पानी दे, पानी दे गुड़धानी दे, बरसों खूब झमा झम झम, नाचे मोर छमा छम छम, खेतों से खलियानों तक, पर्वत से मैदानों तक, धरती को रंगधानी दे, काले मेघा पानी दे। अब हम इन पद्यांश का अर्थ देखते हैं। काले मेघा अर्थात काले बादल, पानी दो अर्थात बारिश करो, गुड़ से बने हुए धान खेत हमको दो, खूब तेज तेज बरसो जिससे मोर छमाछम करके नाचे। आगे प्रार्थना की गई है कि इतना पानी दो कि खेतों से खलियानों तक पानी हो जाए, पर्वत से मैदान तक खूब पानी हो जाए, धरती का रंग धानी कर दो अर्थात इसे हरी भरी कर दो, काले मेघा अर्थात काले बादल तुम खूब पानी दो। आगे पद्यांश है, भर दे सारे ताल तलैया, नाचे सब मिल छमक छैया, हमको नई कहानी दे, सबको दाना पानी दे, पानी दे जिंदगानी दे, काले मेघा पानी दे। आगे प्रार्थना की गई है कि जो भी ताल तलैया हैं अर्थात बड़े छोटे जितने भी तालाब हैं उन्हें खूब भर दो और इतना पानी दो कि सभी मिलकर खूब छमछम करके नाचें। आगे कहा गया है, काले बादल तुम ऐसी बारिश करो कि सभी को खाने के लिए दाना पानी अर्थात भोजन मिल जाए, किसी के पास भोजन की कोई कमी ना रहे। पानी से ही जीवन चलता है तो काले मेघा हमको जिंदगी दो, जीवन दो, काले मेघा काले बादल तुम खूब पानी दो। अब हम करेंगे इस चैप्टर का अभ्यास कार्य। सबसे पहले हमें शब्दार्थ दे रखे हैं जिन्हें हमने कविता के साथ साथ ही देख लिया था, एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। तो सबसे पहला दे रखा है शब्द मेघा, जिसका अर्थ है बादल। अगला दे रखा है गुड़धानी, जिसका अर्थ होता है गुड़ मिलाकर बनाया गया धान। नेक्स्ट है ताल, जिसका अर्थ होता है तालाब। तलैया, जिसका अर्थ होता है छोटा तालाब। नेक्स्ट है जिंदगानी, जिसका अर्थ होता है जीवन।
नेक्स्ट है क्वेश्चन फर्स्ट, उचित विकल्प भरें, बारिश में कौन क्या करता है। हमें नीचे कुछ वाक्य दे रखे हैं जिनमें हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। तो क्या है, मिट्टी में ब्लैंक नहाती है, चिड़िया या छतरी। आंसर है चिड़िया। नेक्स्ट है ब्लैंक बिल से निकल जाते हैं, सांप या कोए। आंसर है सांप। ग है मेंढक ब्लैंक है, छिपते या टर्राते। आंसर है टर्राते। घ है बच्चे ब्लैंक के घर बनाते हैं। आंसर है मिट्टी। बच्चे मिट्टी के घर बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है, सोचे और बताएं, जिसमें क्वेश्चन फर्स्ट है, बारिश आने पर क्या-क्या होता है। आंसर है, बारिश आने पर धरती हरी भरी हो जाती है और मोर छमा छम छम नाचते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड है, तुम्हें बारिश में क्या-क्या करना अच्छा लगता है। तो हमें इस क्वेश्चन का सोचकर आंसर देना है। आंसर है, हमें बारिश के पानी में नहाना, खेलना, बारिश के पानी में कूदना तथा कागज की नाव बनाकर बारिश के पानी में तैराना अच्छा लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्ड है, कौन सा चित्र किस मौसम से संबंधित है, रेखा खींचकर मिलाओ। तो हमें यहाँ बताना है कि कौन सा चित्र कौन से मौसम से संबंधित है। तो आंसर देखते हैं। आंसर है, फर्स्ट चित्र है सर्दी का, सेकंड चित्र है बरसात का एंड थर्ड चित्र है गर्मी का। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ है, उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाएं। ए है, बारिश के मौसम में कौन नाचता है? के वाहन, ख बादल, ग मोर, घ सूरज। आंसर है ग मोर। नेक्स्ट क्वेश्चन बे है, धरती को बरसात क्या देती है? के दाना, ख गुड़धानी, ग मिट्टी, घ रंगधानी। आंसर देखते हैं। आंसर है घ रंगधानी। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ है, कविता के अनुसार पंक्तियों को पाठ के क्रम में लिखें। नीचे कुछ पंक्तियां दे रखी हैं जिन्हें हमें कविता के अनुसार क्रम में लिखना है। सबसे पहले है, खेतों से खलियानों तक, पर्वत से मैदानों तक, धरती को रंगधानी दे, काले मेघा पानी दे।
नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्स है, आवाज व चित्रों के आधार पर जानवरों के नाम लिखें। हमें कुछ चित्र दे रखे हैं जिनके नाम लिखने हैं और वो कैसे बोलते हैं वो भी दे रखा है। जैसे सबसे पहले दे रखा है पीहू पीहू, तो पीहू पीहू बोलता है मोर। नेक्स्ट चित्र है जिसमें दे रखा है वो कैसे बोलता है, टर टर, तो टर टर बोलता है मेंढक। नेक्स्ट चित्र दे रखा है जिसके आगे लिख रखा है कैसे बोलता है वो, टाई टाई, तो टाई टाई कौन सा जानवर बोलता है, तोता। लास्ट चित्र दे रखा है जिसके सामने दे रखा है काव काव, तो काव काव कौन सा जानवर बोलता है, काव काव बोलता है कौआ। नेक्स्ट पार्ट है यह भी करें। बारिश के मौसम में जगह जगह पानी भर जाता है। वर्षा ऋतु की गतिविधियों पर चर्चा करके बच्चों से कागज की नाव बनवाएं और उसे पानी में तैराने को कहें। तो हमें एक कागज की नाव बनानी है और उसे पानी में तैराना है। और लास्ट है इसे भी याद करें। हमें एक कविता दे रखी है जिसे हमें याद करके कक्षा में सुनाना है। रिमझिम रिमझिम पानी दे दो, प्यारे बादल पानी दे दो, उमड़ घुमड़ कर तुम आ जाओ, आसमान पर तुम छा जाओ, फुदक फुदक कर मेंढक उछले, नाचे मोर पपीये बोले, छम छम पी पी छम छम पी पी, काले बादल पानी दे दो, प्यारे बादल पानी दे दो, रिमझिम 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 रिमझिम, दादाजी का बाग हरा कर, नाना जी का खेत हरा कर, नदियों को तुम जल से भर दो, झरनों में तुम पानी कर दो, कल कल छल छल कल कल छल छल, काले बादल पानी दे दो, प्यारे बादल पानी दे दो, रिमझिम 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 रिमझिम। तो ये था पूरा चैप्टर मेघा पानी दो, जिसे हमने स्टार्टिंग से लेके एंड तक कंप्लीट समझ लिया है। यदि आपको फिर भी किसी क्वेश्चन में कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ।